परबधाम मंदिर सबसे प्रसिद्ध मंदिर है जो भारत के गुजरात राज्य सौराष्ट में भेसान के पास परबवावडी गांव जूना गढ़ जिले में स्थित है परबधाम एक लोकप्रिय धार्मिक स्थान है यहां संत देविदास और अमरमा की समाध्धी है जिन्होंने कुष्ट रोग से पीडित और समाज द्वारा त्याग दिये गए लोगों की सेवा की थी माना जाता है कि परबधाम की स्थापना 350 साल पहले संत देविदास ने की थी उनका जन्म रबारी जाती में मुंजियासर गाम के नेस में जीवा भगत और सजन वाई के यहां हुआ था देवा भगत की आस्था और मानव सेवा से प्रसन्न होकर संत जेराम भारती ने देवा रबारी से देविदास नाम रखा देविदास ने आसपास के गाव से भोजन लाने के लिए जुआ गुमाया और भूखों को खाना खिलाना शुरू कर दिया परबधाम में नय मंदिर का उद्गाटन 1982 में करशन दास बापू के गुरु सेवा दास बापू ने किया था और मंदिर 1999 में बन कर तयार हुआ था यह नया मंदिर भव्य और विशाल है इनमें अमरमा भी उनके साथ सेवा यग्य में जुड़े थे अमरबाई आहिर जाती से थे और विसावदर के शोभा वडला गाव में रहते थे अमरमा ने देविदास बापू को रक्त पिती के रोग्यों की सेवा करते हुए देखा यह देखकर अमरमा का मन संसार से जाग गया उन्होंने पती के साथ जाने के बजाए उत्सव स्थल पर ही रुकने का फैसला किया संत देविदास बापू ने उन्हें जाने के लिए मनाया लेकिन वे नहीं माने हर वर्ष यहां बीज का भव्य मेला लगता है चार अप्रेल को महा महिना बिज, दशेहरा और महंत सेवादास बापू की पुण्यतिथी के अवसर पर यहां उत्सव का माहौल है जिसमें हजारों की संख्या में श्रद्धालू आते हैं परबधाम में नव प्रमुक समाद्य